समसदी इतिहास के शरुवते दिनों में, डॉक्टर सरवपली राधाकिष्ण जी ने राजसभा के महत्व पर गाथा, कि पार्लेमेंट इस नॉट अउन्डी ए लेजिसलेटिव, बट ए डेलिबरेटिव बाडी. राजसर्भा से देश के जनता की अलेक उची अपेक्षाए है, सर्वोत्तम अपेक्षाए है, और इसलिए माने सदस्यों के बीच गंबीर विशों की चर्चा और उसे सुनना, ये भी एक बहुत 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 सुखद आउसर होता है. नया संसत भवन एक सिरफ नई बिल्डिंग नहीं है, लेकिन एक नई शुरुआत का प्रतीग भी है. हम व्यक्ति के जिवन में भी देखते हैं, जब किसी भी नई चीज के साथ हमारा जुड़ावाता है, तो मन पहला करता है, कि अब एक नए बातावन का मैं अप्टिमम व्यूटिलाजिशन करूँगा, उसका सरभादिक सकारात्मक बातावन में मैं काम करूँगा, एक साहथ सोभा होता है. और अमरत काल की शुरूआत में ही इस भवन का निर्मान होना, और इस भवन में हम सब का परवेश होना, यह अपने आप में, हमारे देश के 140 करोड़ नागरीकों की जो आशा आकांख्षा है, उसमें एक नई उर्जा भरनावाला बनेगा, नई आशा और नया विस्वास प अधरिये सभापती जी, हमें ताइस समय सीमा में लक्षों को हासिल करना है, क्योंकि देश जैसा मैंने पहले भी कहा था, ज्यादा प्रतिक्षा नहीं कर सकता है, एक कालखन था, जब सामान ने मन को लगता था, तो भी ठीक है, हमारे माबाप भी ऐसे गुजारा कि है, हम भी कर लेंगे, हमारे नसीब में यह था, हम जी लेंगे, आज समाज जीवन की और खास करके नई पीड़ी की सोच बूर नहीं है, और इसलिए हमें भी नई सोच के साथ, नई संक्षाईवी के साथ, सामान ये मानवी की आशा अकांखाओं की पूरती के लिए, हमारे कारका व्यापनी बढ़ाना पड़ेगा, हमारी सीमा, सोचने की जो सिमाएं हैं, उससे भी हमें आगे बढ़ना पड़ेगा, और हमारी क्षमता जितले बढ़ेगी उतना ही देश की क्षमता बढ़ाने में हमारा योगदान भी बढ़ेगा। देश की विधान से भावों को देश की स्थानी स्वराज के संश्था हो को वाकि सारी व्यवस्ता हो को प्रेणा दे सकते हैं। इसमाया हो और ये परंपरा यहां से हम कैसे आगे बढ़ाएं। आदर ने सरहवत देजी पिछले नव वर्ष से आप सब के साथ से सहयोग से देश की सेवा करने का हमें मुका मिला। कई बड़े निर्णे करने के उसरा आएं। और बड़े महत्वपुन निर्णों पर फैसले भी हुए और कई तो फैसले ऐसे थे जो दसकों से लटके हुए थे। अधिन फैसलों को भी और ऐसी निर्णे ऐसी वाते थी जिसको बहुत कठी माना जाता था मुश्किल माना जाता था और राजनितिक दुर्ष्टी से तो उसको सपर्ष करना भी बहुत ही गलत माना जाता था लेकिन सब के बावजुद भी हमने उस दिशा में कुछ हिम्मत द कि अतनी संख्या नहीं थे लेकिन हमें एक विश्वास था कि राजसभाद दलगत विश्ट सोच से उपर उठकर करके देश्षित में जरूर अपने फैसले लेगी और मैं आज बड़े संतोष के साथ कह सकता हूँ कि उदार सोच के परणा हमारे पास संख्या बल कम होने के बावजुद भी आप सभी मानिये सांसदों की मैच्चुरिटी के कारण समझ के कारण राष्ट ही के प्रति अपनी जिम्मेवारी के कारण आप सब के सहयोग से हम कई ऐसे कठी निर्णे भी कर पाएं और राज संख्या की घरिमा को उपर उखाने का खांँ कि सदेश्या संख्या के बलकर नहीं समझदारी के सामर्थ पर आगे बढ़ा इससे बड़ा संतोष क्या हो सकता है और इसलिए मैं सदों के सभी मानिये सांसदों का जो आज बैह हैं जो इसके पहले थे उन सब का धनिवाद करता हूँ अधरिये सभावतिजी लोक तंत्र में कौन साथन में आएगा कौन नहीं आएगा कौन कप आएगा ये क्रम चलता रहता है वह बहुत स्वाभावी है और वह लोक तंत्र की स्वाभावी कि उसकी प्रकूंति और प्रभुत्ति भी है लेकिन जब भी विशाय देश के लिए सामने आए हम सबने मिल करके राजनीती से उपर उट करके देश के हीतों को सर्वों पर ही रखते हुए कारे करने का प्रयास किया है आधरिये सभापती जी राज सभा एक प्रकार से राज्यों का भी प्रतिनिदी तो करती है एक प्रकार से कोपरेटिव फेडरिलिजम और अब हम जब कॉम्पेटिटिव कोपरेटिव फेडरिलिजम का बल दे रहें तब हम देख रहें कि अत्यंत सरयोग के साथ अनेके से मसले रहे हैं देश आगे बड़ा है कोविड का संकट बहुत बड़ा था दुनिया ने भी परिशानी जली है हम लोगों ने भी जली है है लेकिन हमारे फेडरिलिजम की ताकत थी कि केंद्रो और राज्यों ने मिलकरके जिससे जो बनपड़ता है बनप करकर के देश की बहुत बड़ے संकट से मुक्ति दलाने का प्रयास किया और यहीं ताकत को बल देता है हमारे फेडरल स्रक्चर को कि एक ताकत उसने अनेक संकटों का सामना कि तो सिर्फ संकटों के समय नहीं कि उत्सव के समय हुए है दुणिया के सामने भारत कि उस ताकत को पेश किया है जिस से दुनिया प्रभावीत हुए है भारत की भी टिता भारत के इतने राजिति जिता भारत में इतने बेडिया हाउसीज भारत के इतना रहन्स हैं बोलियां ये सारी चीजे जी ट्विंटी समीट में राज्यों में जो समीट हुई कोई कि दिलनी में तो बहुत देर से आए लेकि उसके पहले देश के साथ इतने शोहरों में 220 से जादा समीट होना और हर राज्यों ने बढ़ और जो डेलिबर्शन से उसने तो दुनिया को दिशाद देने का सामर्त दिखाया है और ये हमारे फैडरलिजम की ताकत है और उसी फैडरलिजम के कारण और उसी कोपरेटिव फैडरलिजम के कारण आज हम यहां प्रगति कर रहे हैं आदरे सभापति जी इस नए सदन में भी नई हमारी पार्लामेंट बिलिंग में भी उस फैडरलिजम का एक आउस जरूर नजर आता है क्योंकि जब बनता था तब राज्यों से प्रार्शना की गई थी कि कई बाते हैं जिसमें हमें राज्यों की कोईन कोई याद यहां चाहिए लगना चाहिए कि यह भारत के कि कला कुरूतियां कई चीत्र पूरे हमारी दिवारों की शोभा बढ़ा रहे हैं वो राज्यों ने पसंद करके अपने राज्य की स्रेष्ट चीज़ बेजिए हैं एक प्रकारति यहां के वातावरम में भी राज्य भी हैं राज्यों का की विवित्यता भी हैं और फैडरल प्रकारति जी कि टेक्नोलोजी ने जीवन को भहुत तेजी से प्रभावित किया हैं पहले जो टेक्नोलोजी में बढ़लावा आतने में पचास-पचास साल लग जाते थे वो आजकल कुछ हपतों में आ जाते हैं आधुनिक्ता अनिवारियता बढ़े गई हैं और आधुनि और डाइनेमिक की रूप से आगे बढ़ाना ही पड़ेगा तब जाकर के उस आधुनिक्ता के साथ हम कदम से कदम मिलाकर कर आगे बढ़ सकते हैं आधरी सभापती जी पूराने भवन में हमने जिसको अभी आपने समिधान सदन की रूप में कहा हमने वहां कभी आधादी का अमरत महत्सा वो बड़े आनबान शान के साथ मनाया 75 साल का हमारी यात्रा की दरब हमने देखा भी और नई दिशा नया संकल्प करने का प्रयास भी शुरूब किया है लिकिन मुझे पुरा भी स्वास है कि नए संसद्धान में आधादी की जब हम सताब्दी मनाएंगे वो स्वान सताब्दी विक्षिद भारत की होगी इंडिया की होगी मुझे पुरा भी स्वास है कि पुराने भावन में हम पांच भी अर्थ ववस्ता तक पहुंचे थे मुझे विश्वास है कि नए संसद्भावन में हम दुनिया की टॉप थ्री एकोनोमी में पुराने संसद्भावन में गरीब कल्यान के अनेक इनिशेटिव हुए अनेक काम हुए नए संसद्भावन में हम आप शत प्रतिशत सेटुरेशन जिसका हग तो उसको पुरा मिले अधर नियस अभावती जी इस नए सदन की दिवारों के साथ साथ हमें भी अब टेक्नोलोजी के साथ अपने आपको एड़्जेस्ट करना पड़ेगा क्योंकि सारी चीजें हमारे सामने आइपेड पर हैं मैं तो प्रार्षना करूंगा कि बहुत से मान्य सदुचों को अगर कल कुछ समय निकाल करके उनकी अगर परिचित करा दिया जा तो उनकी सुविदा रहेगी वहाँ बैठेंगे अपनी स्क्रीन भी देखेंगे ये स्क्रीन भी देखेंगे और टेक्नोलोजी वाले अगर तो हो सकता है कि उनको कठिना ही ना आए कि आज मैं भी लोगसभा में था तो कई साथियों को इन चीजों को आपरेट करने में दिक अच्छा होगा अधारिय स्भापति जी इस डिजिटल का यूग है हमने इस सदन से भी उस चीजों से आदतन हमारा हिस्सा बनाना ही होगा शुरू में थोड़ा दिन लगता है लेकिन अब तो बहुत सी चीज़े उजर फ्रेंडली होती है बड़े आराम से इन चीजों का अड़प दिया जा सकता है हम इसको करें मेकिन इंडिया एक प्रकार से ग्लोबली गेम चेंजर के रुप में हमने इसका भरपूर फाइदा उठाना और मैंने कहां वैसे नई सोच नया उत्सा नया उमंग नई उर्जा के साथ हम आगे बढ़कर के कर सकते हैं पादर्णी सभापती जी आज नया संसद हो देश के लिए एक महतोपुन इत्यासिक फैसले का साक्षी बन रहा है अभी पार्लेम लोग सभा में एक बील प्रसुत किया गया है वहां पर चर्चा होने के बाद यहां भी आएगा नारी शक्ति के सस्क्ति करण की दिशा में अगया है उसमें एक अट्यंत महतोपुन कदम आज हम सब मिलकर के उठानी जा गए सरकार का प्रयास रहा इज अफ लिविंग का क्वालिटी ओफ लाइब का और वीज ओफ लिविंग क्वालिटी ओफ लाइब की बात करते हैं तो उसकी पहली हगदा हमारी बहने होती है कि इन्हें हमारी नारी नारी होती है कि उसी में और इसलिए हमारी प्रयास रहा है कि और राश्ट निर्माण की भूमी का भड़े ये भी हमारी उतनी ही जिम्मबवारी है Anthrop नई नई सेक्टर्स हैं जिसमें महिलाओं की शक्ति महिलाओं की भागिदारी निरंतर सुने सित्की जा रही है माइनीं में बहने काम कर सके निर्ण हमारे ही संसदों की मदद से हुआ हमने साहिनी स्कुलों को बेटियों के लिए दरवा जो खोल दी कुई वैसकों मैं जो सामर्थ हैं उस सामर्थ को अब ऑस्वर मिलना चाहिए Caleb को उनके एलिमन में इप संद ब्रस्का युख खतम हो चुका है हम जितना सामर्थ हम जितनी सुवीदा देंगी उतनी सामर्थ हमारी मात्रु शक्ती हमारी बेटियां हमारी बहने जिखाए हुआ है बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का भ्यान ऑब कोई सरकारिक आखम नहीं है समाज ने इससे अपना बनाया है और बेटियों को मान समान के दिशा में समाज में घ्ञाओं पैदा हुआ है मुद्रा योज्रा हो जंधन योज्रा हो महिलाओं ने बढ़ चटकर के इसका लाब उठाया है फाइनसल इंक्लुजन के इंदर आज भारत भी महिलाओं का सक्रिय योगदान नजर आ रहा है यह अपने आप में मैं समझता हूँ उनके पारिवार के जीवन में भी उनके सामर्थ को प्रकट करता है जो सामर्थ अब राष्ट जीवन में भी प्रकट होने का वक्त आ चुका ह हमारी कोशिस रही है कि हमारे माताओं बहनों के स्वात को ध्यान में रखते हुए उजवला योजना हमें मालूम है गैस सिलिंडर के लिए पहले एंपी के घर के चक्र काटने पड़ते थे गई परिवारों तक उसको पहुंचाना में जानता हूँ बहुत बड़ा आर्थिक का बोज है लेकिन महिलाओं के जीवन को ध्यान में रखते हुए उस काम को किया महिलाओं के सम्मान के लिए ट्रिपल तलाब लंबे अर्शे से राजनेती कृस्टी से राजनेती कि लावालाब का शिकार हो चुकाता इतना बड़ा मानवी नेड़ हैं लेकिन हम सभी मानने स राउससदों की मदद से उसको कर पया नारी सुरक्षा के लिए कड़े कानुन बनाने का काम भी हम सब कर पाए हैं लेड़ डेवलप्मेंट जीट्वैंटी की सबसे बड़ी चर्चा का विशय रहा और दुनिया के कई देश हैं जीन के लिए लेड़ डेवलप्मेंट विश कि फोड़ा सा नया सानुव होता था और जब उनकी चर्चा में सूर आते थे कुछ अलग सी सूर सुनने को मिलते थे लेकिन जी ट्वेंटी के डिकलेरशन में सबने मिलकर के विशाय को अब भारत से दुनिया के तरफ पहुंचा है यह हम सब के लिए गर्व है आदनी सभावत जी इसी बैग्राउंड में लंबे अर्शे से विदान सभा और लोग सभाव में सीधे चुनाओं में में मेहनों की भागेदारी सुनिशित करने का मिशाय है और यह बहुत समय से आरक्षण की चर्चा चली थी हर किसे ने कुछ और कुछ प्रयास किया है लेकिन और यह 1996 से कि शुरुआत हुई है और अटल जी के समय तो कई बार भी लाएक है लेकिन नंबर कम पढ़ते थे खुछ उग्रे विरोद का भी वाताओं रहता था एक महत्तों कौन काम करने में कख्वी असुविता होता था लेकिन जब नए सदन में आये हैं नया होने का एक अन्राव उ विश्वास है कि यह जो लंबे अर्शे से चर्चा में रहा विशा है अब इसको हमने कानून बना करके हमारे देश की विकास यात्रा में नारीश शक्ती की भागीदारी सुनिश्चित करने का सुद्धा है आज इसलिए नारी शक्ती बंदन अधिनियम नारी शक्ती बंदन अधिनियम समिधान संसोदन के रूप में लाने का तरकार का विचार है जिसको आज लोग सभा में रखा गया है कल लोग सभा में इसकी चर्चा होगी और इसके बाद राजे सब हमें भी आएगा मैं आज आप सबसे प्रास्रा करता हूं कि एक ऐसा विशा है जिसको अगर हम सर्वसंबती से आगे बढ़ाएंगे तो साच अर्थ में वो शक्ति अने गुना बढ़ जाएगी और जब भी भी हम सब के सामने आये तब मैं राज सभागे सभी मेरे मानलिये साउसत साथियों साज आगरह करने आया हूं कि हम सर्वसंबती से जब भी उसकी निर्णे करने का आउसर आएं आने वाले एक दो दिन में आप सब के सहीयोग के अपेक्षा साथ मैं मेरी वानी को ग्राम देता हूं बहुत बहुत धन्व माननिये सद्शो मैं माननिये विपक्ष के नेता स्री मलिक आरजुन खडगे जी को सदन को समद्ध समद्धित करने के लिए हामन जीत करता हूं माननिया अद्धिक्ष मोड़ें मैं बहुत अंबा भाशन नहीं करना जाता हूं मैं यह सोच के आया था कि आप तरफ आपके तरफ से कुछ भाशन होगा और उसके बाद में हम सब लोगों को आप रिहा करेंगे आज इसी सूच मेरी जी वो गलत हो गया लेकिन एक बात तो है आज भारत के प्रदान मंत्री जी पहले प्रदान मंत्री भारत के पहले प्रदान मंत्री जी बहुत लंबित वाशन दो तीन आज उनके होगे एक तो पार्लमेंट में हो गया हो एक तो जॉइन वहां पर सेंटरल हॉल में अब फिर यहां पर तो उन्होंने जो कुछ कहा एक बात तो वो क्रडिट हमको देते नहीं लेकिन मैं उनके नोटिस को लाना चाहता हूं कि वुमन रिजर्वेशन बिल